ना काजू, ना कोई क्रीम, घर के बेसिक मसाले से बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा आज हम Matar Paneer बनाने वाले हैं, जिसे देखते ही आपके मुंह में आ जाएगा पानी और इसे आप ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ पे एक पैन में दो चम्मच तेल लीजिए। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो 100 ग्राम Paneer को हमें अच्छे से सेलो फ्राई कर लेना है। जब Paneer नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसका साइड चेंज करिए और दोनों साइड से बढ़िया से कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। आप इसे एक पैन में या बर्तन में निकाल लीजिए। अब यहाँ पे हमने लिया है फ्रोजन मटर। तो मटर को हमने दो मिनट के लिए हल्का सा बॉईल कर लेते हैं, यानी कि एक बॉईल आने तक हम इसे पका लेते हैं। तो फ्रोजन मटर है तभी आप इसे बॉईल करिए, अगर फ्रेश मटर है तो ये प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये हमारा मटर जो है अच्छे से बॉईल हो गया है, इसको भी रखते हैं साइड में। और हम लेते हैं वही वाला पैन, इसमें डालेंगे हम दो बड़े साइज़ का प्याज, जिसे लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। इसमें आठ से दस लहसुन, अदरक और हरी मिर्च दो हमने लिया है। इसे हल्का सा पका लीजिए, यानी कि बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जब हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, इसका कच्चापन निकल जाए प्याज का, तो बस इसमें डाल दीजिए टमाटर। एक मीडियम साइज़ का टमाटर हमने लिया है, जिसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें बढ़िया सा पका लेना है, यानी कि इसका कच्चापन निकल जाए, टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, तब तक हमें इसे पका लेना है, करीबन तीन से चार मिनट के लिए। अब इस तरीके से देखिए टमाटर प्याज दोनों सॉफ्ट हो गया है, तो गैस को बंद कर देते हैं, इसे रखते हैं साइड में और इस, इसका हम एक प्योरे बना के तैयार करते हैं। अब यहाँ पे एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल लेंगे, तेल में डालेंगे कुछ खड़े मसाले। मसाले जब अच्छे से चटक जाए तो इसमें हमने जो टमाटर प्याज का प्योरे बना के रखा हुआ था इसको डाल देंगे। और इस टमाटर प्याज के प्योरे को हमें दो से तीन मिनट के लिए गैस को स्लो करके अच्छे से भून लेंगे। जब इन मसालों के साथ बढ़िया से भुन जाएगा तो इसमें हल्का सा पानी डाल के हमने मिक्सी जार को भी धो दिया है और इसके पानी को भी हम डाल देते हैं इस मसाले में और टमाटर प्याज के मसाले को बाकी खड़े मसाले के साथ बढ़िया सा भून लेते हैं। तो इस तरीके से आप रेस्टोरेंट जैसा बिल्कुल बिना क्रीम के, बिना काजू के बहुत ही टेस्टी सा सब्जी बना के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाले और थोड़ा सा हल्दी डाल दीजिए और इन मसालों को भी बढ़िया से भून लीजिए। तो यहाँ पे हमने थोड़े से ड्राई मसाला ही डाला है। अब इन मसालों के साथ जब अच्छे से भुन जाए तब हमें करीबन इसमें डाल देना है आधा चम्मच चीनी, यानी कि जब आप रेस्टोरेंट में खाते होंगे तो आपको सारी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए आपको हल्का सा मिठास आता होगा, जिसके लिए चीनी डालते हैं। चीनी के साथ साथ नमक भी डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करके कवर कर दीजिए एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद हमारे मसाले जो बढ़िया से भुन चुके हैं। अब यहाँ पे फ्रेश दही डालना है। हमने यहाँ पे फ्रेश दही डाला है, आप चाहे तो क्रीम डाल सकते हैं, आप चाहे तो काजू का पेस्ट डाल सकते हैं। तो इसके बाद हमें मसाले जो बढ़िया से भुन जाएंगे और इसके अच्छा सा कलर आ जाएगा और इसमें से तेल रिलीज होने लगता है, क्योंकि इसमें हमने दही डाला है और दही खट्टा नहीं है, बिल्कुल फ्रेश है। दो मिनट के लिए लीड लगा के छोड़ देते हैं। दो मिनट के बाद हमारे जो मसाले हैं बिल्कुल तैयार है भुन के। अब इसमें डालेंगे हम अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी, करीबन आधा कप। आप अपने ग्रेवी के हिसाब से पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इस ग्रेवी को हमें छः से सात मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पे लीड लगा देना है। छः से सात मिनट के लिए हमने ग्रेवी अच्छे से पका लिया है।
फ्राई किया हुआ Paneer डाल देंगे और यहीं पे डाल देंगे मटर बॉईल किया हुआ और इसके बाद यहीं पे हरा धनिया ढेर सारा डाल, डाल देते हैं और सारे चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर देते हैं और छः से सात मिनट के लिए सारे चीज़ों को बढ़िया से पका लेते हैं। तो हमने यहाँ पे गैस को स्लो रखना है जिससे हमारी ग्रेवी जो है बहुत जल्दी ठीक ना हो और अच्छे से पक जाए, यानी कि अच्छे से फ्लेवर आ जाए। तो देखिए छः से सात मिनट के बाद हमारी जो सब्ज़ी है यानी कि रेस्टोरेंट जैसी बिल्कुल Matar Paneer है जो बिल, बिल्कुल बन के रेडी है। अब यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और हम अपनी सब्ज़ी को सर्व करेंगे। तो देखने में कितना टेम्पटिंग लग रहा है, बिल्कुल लाजवाब सा लग रहा है, एकदम ढाबा रेस्टोरेंट के जैसा हमारी ग्रेवी यानी कि मटर की सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। तो आप इस तरीके से Matar Paneer बनाइएगा, मुझे उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपकी मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना आपने कभी इस तरीके से ट्राई किया है या नहीं, ट्राई ज़रूर करना भूलिएगा मत। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिएगा और आप मुझे इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिएगा।